दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel J and K student point पे। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो भी क्लास फोर्थ की जो जॉब है, इसके बाद जब आप क्वालिफाई कर लोगे उसके बाद क्या-क्या प्रोसेस होंगे जो आपको करने पड़ेंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या डॉक्यूमेंट क्या-क्या आपको सबमिट करने पड़ेंगे, या आपको उसके बाद क्या आपका कितनी देर का प्रोबेशन पीरियड रहेगा और क्या आपका पे स्केल रहेगा, इन सब के बारे में जानेंगे इस वीडियो में। ये अगर आपने ये चैनल हमारा अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई, आपके काम के लायक हो, तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है अपॉइंटमेंट ऑफ द कैंडिडेट, कि कैंडिडेट के अपॉइंटमेंट में क्या-क्या होगा, क्या-क्या प्रोसीजर होगा। यहाँ पे इन्होंने सिंपल सिंपल बताया हुआ है एस ओ वन एटी फोर और S O one ninety three, one ninety two, और जो सबसे पर इनमें से जो सबसे इम्पॉर्टेंट है वो है एस ओ वन एटी फोर और एस ओ वन नाइन्टी टू, जो कि आपके काम के लायक है। तो इन दोनों को अब हम समझेंगे कि एस ओ वन एटी फोर और वन नाइन्टी टू क्या होता है, क्योंकि आप में से ऐसे काफ़ी बच्चे होंगे जिन्हें एस ओ वन एटी फोर और एस ओ वन नाइन्टी टू के बारे में नहीं पता होगा। तो चलिए इसे जानते हैं, इसको डिटेल में समझते हैं इन दोनों का मतलब क्या है। तो सबसे पहले हम जानेंगे एस ओ वन एटी फोर के बारे में। एस ओ वन एटी फोर में जो सबसे मेन पॉइंट्स है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें सबसे मेन पॉइंट रहेगा यहाँ पे procedure for reference of vacancies, सबसे पहला पॉइंट ये। उसके बाद है प्रोसीजर फॉर सिलेक्शन, सिलेक्शन का प्रोसीजर क्या होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे बता दिया जाएगा कि आपको कितने कितने मार्क्स एक्स्ट्रा, किस किस को कितने कितने मार्क्स मिलेंगे। अगर आपको इसके लिए जानना है कि क्या क्राइटेरिया रहेगा, क्या मार्क्स एक्स्ट्रा किस किस को मिलेंगे, वो सब के बारे में अगर आपको जानना है तो आप ऊपर आई बटन पे क्लिक कर दीजिए और वहाँ पे हमारी वीडियो चेक कर लीजिएगा, हमने इस, इससे रिलेटेड वीडियो डाली हुई है। आगे चलते हैं। तो यहाँ पे है procedure for preparation of select list by the board. The board shall shortlist candidate in the ratio of up to one is to four of the advertised vacancies on the basis of aggregate marks obtained by a candidate on the basis of criteria prescribed under rule 5. यहाँ पे बताया हुआ कि जो रेशियो होगी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स और जो अन, जो अनसेलेक्ट होंगे, जो मतलब जिन्होंने एग्ज़ाम दिया होगा बट उनके उनसे कम होंगे, उसकी रेशियो जो होगी वो वन इस टू फोर की होगी। और ऐसा इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इफ़ इन केस जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, अगर जो एक मेरिट निकला, जो पहले जितने भी पोस्ट हैं उसमें आगे एट थाउजेंड समथिंग जितनी पोस्ट हैं उसमें लाए करके वो एक बार लगे, उसके बाद अगर उनमें से कोई बच्चा ऐसा होगा जो निकलना चाहता होगा, अगर वो निकलेगा तो उसके बाद जो नीचे वाली लिस्ट होगी, जो वेटिंग लिस्ट जिसको हम बोलते हैं, उसमें से बच्चा उसमें उसके रिलेट में वो जाएगा, जो भी कोई छोड़ना चाहेगा। नेक्स्ट हम समझेंगे अब S R O one ninety two. S R O one ninety two आपके सामने ही आपको दिख रहा होगा। इसमें सबसे पहले आ जाता है पीरियड ऑफ प्रोबेशन, कि जो प्रोबेशन टाइम होगा कि आप अभी मतलब समझ लो आपकी अभी आपकी पक्की नौकरी नहीं है, वो जो प्रोबेशन टाइम होगा वो आपका रहेगा इसमें दो साल का। यहाँ पे लिखा हुआ है no person shall be eligible for confirmation as a member of a service or class till he has been on probation in such service or class continuously or in aggregate for a period of two years. दो साल के लिए उसको रहना ही पड़ेगा। और आगे जो लिखा हुआ है उसका मतलब ये है कि अगर इन केस आप जो भी आपका काम होगा, जो भी आप काम करते होंगे उस डिपार्टमेंट में, अगर आप वो उसके योग्य नहीं हैं, अगर आपको वो काम नहीं आ रहा है, तो फिर उस टाइम पे वो आपका प्रोबेशन पीरियड और भी बढ़ा सकते हैं, दो साल से ज़्यादा भी एक्सटेंड कर सकते हैं। नेक्स्ट आगे चलते हैं। जो आपका पे स्केल होगा और जो अलाउंसेज होंगे वो आपके दो साल के लिए आपके जो मिनिमम जो आपका पे ग्रेड होगा आपको उतना ही मिलेगा। जितनी देर प्रोबेशन पीरियड चलेगा उतने टाइम तक आपको मिनिमम पे ग्रेड ही आपको मिलेगा। और अगर आपको जानना है कि आपका जो पे ग्रेड है, पे स्केल है वो कितना है, तो आप इसकी वेबसाइट में जाके या जो भी इनका इन्होंने पीडीएफ एक निकाली है वहाँ पे लिंक दिया होगा वहाँ पे, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं कि आपका जो पे ग्रेड है वो क्या रहेगा। मेरे हिसाब से ten to sixteen thousand minimum pay scale है इसका, जहाँ तक मुझे लगता है। नेक्स्ट आगे चलते हैं। आगे पॉइंट आ जाता है fix tenure of five years on initial appointment. मतलब अगर आपने एक बार ज्वाइन कर ली ड्यूटी, अगर आपने एक डिपार्टमेंट ज्वाइन कर लिया, यहाँ पे अगर आप सेलेक्ट होते हैं तो उसके बाद आपको जो पाँच साल है आपका फिक्स टेन्योर रहेगा कि आप पाँच साल तक एक ही जगह पे रहोगे, आपकी ट्रांसफ़र कहीं नहीं होगी, आपकी पोस्ट एक ही रहेगी और आप आगे पीछे कहीं और नहीं जा सकते।
नेक्स्ट इसमें लिखा है सस्पेंशन डिस्चार्ज ड्यूरिंग प्रोबेशन, वो आपको सस्पेंड भी कर सकते हैं आपके प्रोबेशन टाइम के दौरान, क्योंकि अगर आप काम ढंग से नहीं कर रहे और उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो अगर हो स्टाफ को, तो वो आपको सस्पेंड भी कर सकते हैं। तो इस चीज़ का ज़रूर ख्याल रखिएगा, अच्छे से काम करिएगा, कोई ऐसी लापरवाही नहीं करना जिसकी वजह से आपकी जॉब को और ख़तरा हो सके। और यहाँ पे एक पॉइंट रह गया है जो फिक्स टेन्योर वाला पॉइंट था, पॉइंट नंबर सिक्स। यहाँ पे एक और चीज़ बताई गई है, provided that any person appointed against any available vacancy on the basis of being a resident of backward area adjoining line of control or international border shall serve in such areas for a period of not less than seven years. यहाँ पे ये बताया गया है अगर, अगर किसी बच्चे को जो वैकेंसी जो जॉब मिलती है, उसको सीट जो मिलती है नौकरी की, वो अगर बैकवर्ड एरिया के रिलेटेड उसको मिलती है, उसको कोटा होता है बैकवर्ड एरिया का, उससे रिलेटेड अगर उसको वो वो जॉब मिलती है तो उसको जो लाइन ऑफ कंट्रोल या जो जिनके जो लाइन ऑफ कंट्रोल के पास जिनके घर होते हैं या जिनके इंटरनेशनल बॉर्डर के साथ घर होते हैं, उनको एक कोटा मिलता है। अगर उनको उस कोटे के दौरान वो जॉब मिली है, उनको उस कोटे के दौरान सेलेक्ट किया जाता है, तो उनका जो उनको सात साल तक वहीं पे एक ही जगह रहना पड़ेगा, जहाँ पे उनकी स्टार्टिंग में जॉब लगी थी, उनको सात साल तक वहीं पे रहना पड़ेगा। तो दोस्तों ये थी कुछ बातें जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट थी आपके JKSSB class IV के जो आपकी जब सिलेक्शन हो जाएगी उसके बाद बात की जो है। तो इस वीडियो में आपको मैंने सब कुछ क्लियर कर दिया और आई होप आप सबको समझ आ गई हो जो मैंने बताया है आपको। अगर आपको कोई भी और इससे रिलेटेड क्वेरी रहेगी तो प्लीज़ आप नीचे कमेंट करके हमें बता देना। और अगर आपको ये वीडियो हमें हमारी पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को जितना शेयर हो सके उतना शेयर करो और आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। और अगर आप चैनल में नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू। जय हिंद, वंदे मातरम।